Basic education में आपको एक तो फिर खुश आमदीद कहते हैं। एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं नंबर्स को ऑर्डर करने की एक्सरसाइजेज, यानी ordering numbers सीक्वेंस के साथ स्मॉलर टू बिगेस्ट और बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट नंबर्स को अरेंज करना। लेकिन टेक्निक्स क्या हैं इनको अरेंज करने की? अक्सर जब स्टूडेंट्स को जो किंडरगार्टन के हैं या फिर प्राइमरी क्लास के स्टूडेंट्स हैं, यानी वन टू थ्री क्लासेस के स्टूडेंट्स हैं, उनको ये क्वेश्चन आता है तो उनको ये बहुत ही डिफ़िकल्ट लगता है। तो ऐसी टेक्निक्स क्या होनी चाहिए कि जिससे बच्चे आसानी के साथ नंबर्स को जो है वो ऑर्डर में लिख सकें। तो यहाँ पर बुक में से ही आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं ऐसी कुछ टेक्निक्स के कैसे हम नंबर्स को ऑर्डर कर सकते हैं। तो पहले जब नंबर्स को हम ऑर्डर करना बच्चों को सिखाएंगे तो उनसे कहेंगे कि हमने तीन चीज़ों को देखना है। अगर वो थ्री डिजिट्स है तो हम ये देखेंगे कि उनकी जो हंड्रेड प्लेसेस पे है वो कौन सा नंबर है, टेन प्लेसेस पे कौन सा नंबर है, वन प्लेसेस पे उसका कौन सा नंबर है। फॉर एग्जांपल ये देखिए हमारे पास है two thirty five, five sixteen, one forty seven. हमें तो यूजुअली पता चल रहा है ये सबसे छोटा है, ये बड़ा है, ये उससे बड़ा है, लेकिन हम लेकिन हम अपने बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं, हम छोटे बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं कि इसमें से हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो यहाँ पर जो है वो देखिए थ्री कॉलम्स हैं, कॉलम थ्री बनाएं, one ones tens and hundred. तो हम क्या करेंगे कि वंस की जगह जो है वो वंस लिखेंगे और टेंस की जगह टेंस लिखेंगे, हंड्रेड की जगह हंड्रेड लिखेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को वंस का, टेंस का और हंड्रेड का पता होना चाहिए। क्योंकि ये क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं टू थ्री क्लासेस से, तो इसलिए ये कंसेप्ट हंड्रेड तक उनको जा चुका होता है। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, हमने तीनों नंबर्स को जो है वो पुट किया। पुट करने के बाद हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो उसकी वैल्यू यहाँ पर देखें, हम हंड्रेड से स्टार्ट होंगे, ये टू हंड्रेड है, इसमें थ्री टेंस हैं और फाइव वंस हैं। तो इससे नीचे वाले नंबर में देख लें, इसमें फाइव हंड्रेड्स हैं, वन टेन है एंड सिक्स वंस हैं। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं अगर हंड्रेड की बात हो रही तो हंड्रेड से ही आइडेंटिफाई करना बहुत आसान है कि हमें पता चल रहा है। यहाँ से देखें इसमें से तीनों में से कौन सा बिगर नंबर है, तो फाइव जो है मोस्ट बिगर नंबर है इन तीनों में से। तो हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले लिखेंगे। आफ्टर that हम दोनों में से देखते हैं इसके बाद कौन सा बिगर नंबर है, तो टू बिगर नंबर है एंड लास्ट वन जो है वो स्मॉलेस्ट नंबर है। तो हम इसका अरेंज कैसे रखेंगे, ये आएगा नंबर वन पे, ये नंबर टू पे और ये नंबर थ्री पे। तो इस तरह से हम इसको ऑर्डर करेंगे।
अब हम क्वेश्चन को देखेंगे कि क्वेश्चन क्या है कि ऑर्डर में हमने नंबर्स को लिखना है, ये स्मॉलेस्ट टू बिगर है या बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट है। तो ये स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट है, इसलिए हमने क्या किया 147 को, फिर उसके बाद 235 को और इसके बाद लास्ट पे 516 को ऑर्डर में रखा। फिर इसके बाद क्वेश्चन है the arrangement of number from the smallest to the greatest is called ascending order. ये एक अलग टॉपिक है, इस पे हम मज़ीद वीडियो बनाएंगे, लेकिन फ़िलहाल हमारा यहाँ पर जो काम है वो है नंबर्स को अरेंज करना, ऑर्डर में करना, स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट और बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट। अब यहाँ पर भी थ्री नंबर है, 162, 203, ये वाली एक्सरसाइज हम, ये वाली एग्जांपल सॉल्व करते हैं, 168। इसी तरह हमने थ्री कॉलम जो है वो बना लिए। मैं इसलिए नहीं बना रही कि ऑलरेडी बने हुए हैं, तो इसलिए बुक पे ही आपको समझा देते हैं। थ्री कॉलम बनाए, वंस, टेंस एंड हंड्रेड के, जिसको इकाई दहाई सैकड़ा हम कहते हैं आम जुबान में। तो इसके थ्री कॉलम जो है वो बनाएंगे और जिस जिस प्लेस पे जो जो इसका नंबर है उस पे वो लिखेंगे। अब यहाँ पे मेन बाकी नंबरों को तो देखने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पे जो है वो हमें पता चल जाएगा कि कौन से नंबर की क्या वैल्यू है। अब देखिए यहाँ पर ये तो हमें पता चल गया टू जो है वो इसमें से बिगर नंबर है इन दोनों में से। अब ये तो बिग हो गया, ठीक है, अगर हमने बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट की तरफ जाना है ये हमारा नंबर वन पे ही आएगा। और फिर ये देखें दोनों में वन वन है। अब हमने यहाँ पे भी जाके देखा ये भी दोनों नंबर सेम सेम है, तो अब हमें किससे पता चलेगा कि इन दोनों नंबर में हमें कैसे फ़र्क नज़र आएगा। तो ये देखिए वंस में जाके देखें, एक तरफ है टू और एक तरफ है एट, तो अब ये दोनों भी सेम है, ये दोनों भी सेम है, लेकिन वंस में जाके हम देखेंगे इन दोनों में से बिगर कौन सा है। इन दोनों में से एट नंबर हमें पता है कि ये बिगर नंबर होता है। इसका मतलब ये हुआ कि नंबर वन पे अगर ये आता है तो नंबर टू पे ये आएगा और ये आएगा जी नंबर थ्री पे, ठीक है। अगर हमने स्मॉलेस्ट की तरफ भी जाना है तो डेफिनेटली ये वाला जो हमारा नंबर है तो ये पहले आएगा, ये दूसरे नंबर पे आएगा, ये एंड पे ये बड़ा है, ये तीसरे पे आएगा। Okay, let's solve some exercise. Circle the greater number. अच्छा, इसमें सिर्फ टू नंबर्स हैं, इसमें से सिलेक्ट करना बहुत ही आसान है। इसमें से जो बिगर नंबर है हमने उनको सर्कल करना है। ये सर्कल थे, सॉल्व थे, लेकिन मैंने इनको रेज किया ताकि मैं आपके साथ मिलकर इसको सॉल्व कर सकूं। एटीन है और वन ट्वेंटी वन है। सिंपल है, बहुत ही इजी कि ये थ्री डिजिट्स नंबर हैं, टू डिजिट्स हैं, तो ये थ्री डिजिट्स जो हैं वो ऑलरेडी ग्रेटर नंबर है, इसको हम सर्कल करेंगे।
आफ्टर दैट ये देखिए यहाँ पर भी वही सीन है कि यहाँ पर जो थ्री डिजिट है इसका मतलब है कि ये हंड्रेड में बात चली गई है। ये इसलिए स्मॉलर है क्योंकि ये अभी टेंस में है, लेकिन जो हंड्रेड है, अगर सिंपल बात बच्चों को नहीं समझ आती तो उनको पैसे दे के, मनी दे के उनको सिखाएं। मनी का कंसेप्ट जो है वो बच्चों को बहुत जल्दी क्लियर हो जाता है क्योंकि वो उनकी अपनी इंटरेस्ट की बात होती है। और जब हम स्टूडेंट्स को उनके इंटरेस्ट के हिसाब से पढ़ाते हैं ना, तो उनकी जो लर्निंग होती है वो बहुत जल्दी उनके कंसेप्ट क्लियर होता है, और जो क्लियर हो जाते हैं कंसेप्ट वो लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, वो आइंदा ज़िंदगी में कभी भी उनको नहीं भूलते हैं। अब ये देखें, ये थ्री डिजिट है, लेकिन यहाँ पर हम क्या डिसाइड करेंगे, हम यहाँ पर हंड्रेड वाले डिजिट को ही देखेंगे। देखें ज़रा, अब यहाँ पे क्योंकि दोनों डिफरेंट हैं तो उनको बताएं कि वन जो है वो बिगर होता है, टू बिगर होता है, ठीक है। यहाँ पे नाइन है लेकिन यहाँ पे वन है, अब यहाँ पे नाइन बड़ा है, यहाँ पे एट है, यहाँ पर भी एट है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस जो है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट होगा जी हंड्रेड वाले नंबर पे। ये टू हंड्रेड है, ये वन हंड्रेड है, तो हम सर्कल किसको करेंगे, टू एटीन को। फिर उसके बाद है देखिए ये सिक्स हंड्रेड है और ये फाइव नाइन्टी नाइन है, जस्ट वन नंबर का डिफरेंस। अगर हम कहें जी बच्चों को वंस वाला टेंस वाला जो है उसको साथ में कंपेयर करो, तो ये देखें कि ये डबल ज़ीरो है और ये कहेंगे, बच्चे कहेंगे कि ये नाइन जो है वो ज़्यादा बिगर है, लेकिन यहाँ पर फ़र्क क्या आएगा, हंड्रेड वाला जो नंबर है वो उनको कंपेयर करने में आसानी होगी कि हंड्रेड सिक्स ज़्यादा बड़ा होता है या फाइव बड़ा होता है, तो वो कहेंगे कि सिक्स जो है वो ज़्यादा बड़ा होता है, तो सिक्स को सर्कल करेंगे। कि फिर है जी सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन और इधर है फोर हंड्रेड नाइन्टी सेवन, तो इसको क्या करेंगे, हमने इसमें से किसको सर्कल करना है, ये नंबर्स को देखें, सिर्फ उसकी तरतीब चेंज की है बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन अगर उसके कंसेप्ट क्लियर हैं तो वो फिर इस तरह के नंबर जो जम्बल्ड कर दिए जाते हैं वो उसको कभी भी कंफ्यूज नहीं करते। हंड्रेड की प्लेस को देखेंगे, ये फोर है, ये सेवन है, पूरे थ्री हंड्रेड का फ़र्क है, इसमें डिफरेंस है, तो इसका मतलब क्या है जी, सेवन फोर्टी नाइन जो है वो बिगर है। फिर है एट नाइन्टी नाइन और नाइन नाइन नाइन, तो इन दोनों में से कौन सा बिगर है, तो ये वाला बिगर है क्योंकि इसमें जो है हंड्रेड प्लेस पे नाइन है। बेशक हमारे लिए वन नंबर का डिफरेंस है, पर लेकिन बच्चों के लिए जो है वो सिखाने के लिए इजी है। फिर उसके बाद जो है एनसर्कल द स्मॉलर नंबर, यहाँ पर हमने ग्रेटर नंबर को सर्कल किया, अब क्वेश्चन चेंज हो चुका है, इसमें हमने स्मॉलर नंबर को करना है। टेक्निक वही है, हमने कैसे आइडेंटिफाई करना है कि स्मॉलर नंबर कौन सा है, बिगर कौन सा है। तो ये देखें ज़रा, इसमें टू डिजिट्स वाला सीन जो है वो है कि हम जो टू डिजिट्स हैं उसको जो है सर्कल करेंगे स्मॉलर को। इन दोनों में देखते हैं जी कौन सा स्मॉलर है, सेम वही हंड्रेड वाली प्लेस को देखें। अब बच्चे से कहें जो छोटे वाला है, कम पैसे वाला है, हमने उसको जो है वो सर्कल करना है। तो कम वाला जो है ये टू हंड्रेड है, ये वन हंड्रेड है, हमने इसको किया। अब यहाँ पर थ्री ज़ीरो नाइन है, टू एट नाइन है। यहाँ पर हंड्रेड वाली प्लेस पे देखें, यहाँ पे थ्री है, ये टू है, टू स्मॉलर होता है, इसलिए इसको सर्कल किया। अब है five fifty, five zero five. देखिए दोनों पे हंड्रेड, अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन होते हैं। अब दोनों पे फाइव है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या है, यहाँ पर भी नंबर्स को जंबल किया हुआ है कि यहाँ जब इस तरह नंबर्स को जंबल किया हो तो फिर आपको लगे कि ये बच्चों को कंफ्यूज करेंगे, तो फिर यहाँ पे आप मनी यूज़ करें। मनी यूज़ करेंगे तो उससे फ़ौरन पता चल जाएगा, तो ये ये तो कम है, ये, ये कम है, ये ज़्यादा है, ठीक है। ये अब देखेंगे जी टेन की प्लेस पे यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे ज़ीरो है, वंस की प्लेस पे यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे ज़ीरो है। तो यहाँ पर जब हम अपना मनी का कंसेप्ट यूज़ करेंगे ना, तो बच्चों को अंडरस्टैंड करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। लेकिन वैसे हम उनसे कहेंगे कि टेन की प्लेस में यानी फाइव ज़्यादा होंगे या ज़ीरो ज़्यादा होगा, तो फिर आपको बताएगा। तो हमने क्या करना है, फाइव ज़ीरो फाइव को सर्कल करना है। अब ये है जी सेवन हंड्रेड और ये है सिक्स नाइन्टी नाइन। इन दोनों में से कौन सा बिगर है, कौन सा स्मॉलर है, हंड्रेड की प्लेस पे देखेंगे पूरा वन हंड्रेड का डिफरेंस है। तो ये नंबर बाद में देखेंगे, बेशक यहाँ पे हम जब सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पर एक ही नंबर का डिफरेंस है, लेकिन जब हम अपने बच्चों को, स्टूडेंट्स को सिखा रहे हैं तो यहाँ पर सिर्फ अगर हम एक ही नंबर को चेक कर रहे हैं तो ये आप टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखें हंड्रेड हंड्रेड की प्लेस पे यहाँ पर भी नाइन है, यहाँ पर भी नाइन है, ठीक है। अब यहाँ पर भी नाइन है और यहाँ पर एट है, ये बिगर है, ये स्मॉलर है, यहाँ पे ये स्मॉलर है, ये बिगर है। तो नंबर्स को जब जंबल्स किया जाता है तो ये बच्चों को लिए जो है वो एक तरह की उनके कंसेप्ट चेक करने के लिए जंबल जो दिए जाते हैं, जंबल वर्ड्स हो गए, जंबल नंबर्स हो गए, उनके कंसेप्ट अगर क्लियर हैं तो इस तरह की जंबलिंग उनको कभी भी कंफ्यूज नहीं करेगी। तो यहीं से हमें पता चलता है कि किस स्टूडेंट का कंसेप्ट क्लियर है और किसने जो है वो सिर्फ रूट लर्निंग की है, क्रैमिंग की है किसने। यहीं से इस तरह की चीज़ों से बच्चों की जो है वो डिस्क्रिमिनेशन हो जाती है, इसका फ़र्क का पता चल जाता है। अब देखिए नाइन एटी नाइन, अब अगर आप उनको काउंटिंग अच्छे से आती है, उनको पता है एटी नाइन जो है वो स्मॉलर नंबर होता है क्योंकि ये पहले आ जाता है, नाइन्टी एट जो है वो बाद में आता है, तो इसको जो है वो आप सर्कल करवाएंगे। अब जब हम थ्री नंबर्स उनको देते हैं, थ्री नंबर्स में से जो है वो करना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल लगता है। And circle the greatest number. अब पहले उसके पास दो नंबर थे, उन दोनों में से एक को सिलेक्ट करना था, लेकिन अब क्वेश्चन थोड़ा सा ब्रॉड हो गया है, इसको थोड़ा सा बड़ा हो गया है, एनहेंस हो गया है। तो अब क्या करेंगे, नंबर्स इंक्रीज हो चुके हैं। तो क्या करेंगे इसमें से जी ग्रेटेस्ट नंबर ढूंढना है तो वो ग्रेटेस्ट नंबर कैसे ढूंढेगा? सेम वही टेक्निक हंड्रेड वाली प्लेस को जो है वो आप चेक करें, ये तो पहले ही स्किप हो गया क्योंकि ये टू डिजिट है। अब दोनों में, इन दोनों में हमने देखना है कि ग्रेटेस्ट कौन सा है तो इनकी प्लेसेस को चेक करते हैं। अब हंड्रेड की प्लेस भी जो है वो एक जैसी है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब हम वंस वाली प्लेस देख लेते हैं, ये वन पे है, इसमें वन टेन है, इसमें थ्री टेन है, इसमें फाइव वंस है, इसमें भी फाइव वंस है तो डिफरेंस कहाँ पे आया? ये टेंस वाली प्लेस में डिफरेंस आया। तो इसका मतलब इसमें तीन टेंस है, इसमें वन है तो बिगर कौन सा हुआ जी? ग्रेटेस्ट कौन सा हुआ? ये वाला जिसमें थ्री टेंस है। इसमें देखते हैं, ये है थ्री डिजिट्स, तीनों में थ्री डिजिट्स हैं तो हमने क्या डिसाइड करना, हंड्रेड वाला चेक करते हैं, ये दोनों में सेम सेम हो गया। फिर इसका वंस वाला डिसाइड करते हैं, टेंस वाला, इसमें इसमें वन टेन है, इसमें सेवन टेन टेंस हैं और इसमें फाइव टेंस हैं। अब यहाँ से डिफरेंस हमें पता चलेगा, इसमें अब यहीं पे डिफरेंस पता चल गया है कि इसमें वन टेन है, इसमें सेवन है और इसमें फाइव है। तो सबसे ज़्यादा टेन किसमें है? इस वाले में है। आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ज़रूरी नहीं कि आप सारी सॉल्व करें। जब आपका एक स्टेप जो है, पहला नंबर आपको क्लियर कर रहा है तो ठीक है, वरना फिर दूसरा क्लियर कर रहा है तो वो टिक कर दें। अगर ज़रूरत पड़े तो फिर तीसरे को आप चेक करें। फिर है three ninety, three eighty eight and three sixty nine. अब हम हंड्रेड वाली प्लेस को टिक करते हैं, तीनों सेम है, तो कौन सी चीज़ जो है वो हमें फ़र्क करके बताएगी। यहाँ पे नाइन टेंस हैं, यहाँ पे एट टेंस हैं और यहाँ पे सिक्स टेंस हैं। तो सबसे ज़्यादा टेंस जो है वो किसमें है? इसमें है। तो इसको हम जो है वो सर्कल करेंगे। फिर है देखें, ये फिर से हमारे पास थ्री नंबर हैं, थ्री डिजिट्स हैं, तो हम जो है वो हंड्रेड वाले को क्लिक करते हैं। हमें आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें से बिगर कौन सा है? ये वाला। इसलिए हमने वंस वाले को टच ही नहीं किया क्योंकि हमारा जो है हंड्रेड वाले प्लेस वाले नंबर में ही क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। अब ये क्या है जी? Eight zero nine, seven nine nine, six nine nine. Hundred वाली प्लेस को देखें तो ये इसी में हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। इसी तरह की टेक्निक हमने बच्चों को देनी है जो क्विक जो है बच्चे इसको सॉल्व कर सकें। फिर है nine eighty eight, nine eight ninety nine और नाइन नाइन्टी नाइन। अब यहाँ पर देखें ये प्लेस ये स्किप हो गया क्योंकि ये छोटा है, इसमें ये स्मॉलर नंबर है, इसलिए अब हमने कंपेयर किन को करना है, इन दोनों को करना है। अब इसमें हंड्रेड भी सेम है, वंस भी सेम है और टेंस भी सेम है और वंस का थोड़ा सा डिफरेंस है। ये देखें टेंस भी सेम है, हंड्रेड भी सेम है, इसमें वंस एट है, इसमें वंस नाइन है, तो फिर भी चाहे एक नंबर का डिफरेंस है तो ये ग्रेटेस्ट नंबर ये वाला बना। ठीक है, इस तरह की टेक्निक से आपने बच्चों को अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना सिखाना है। फिर ये है जी सर्कल द स्मॉलर नंबर, तो इसी के हिसाब से हम देखेंगे ये टू डिजिट्स है तो इसको सर्कल करेंगे, ये स्मॉलर बनता है। इन तीनों में से देखते हैं जी, हंड्रेड वाली लाइन में देखते हैं, यहीं पे क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये वन हंड्रेड है, ये थ्री थ्री हंड्रेड है, तो यहीं पे हम सॉल्व कर लेते हैं। फिर आगे आ गया जी, ये फाइव हंड्रेड है, ये भी फाइव हंड्रेड है, ये फोर हंड्रेड है, यहीं पे सॉल्व हो गया क्वेश्चन। ये वन हंड्रेड है, ये टू हंड्रेड है, ये फोर हंड्रेड है, तो हमने सबसे स्मॉलर लेना है तो वन हंड्रेड वाले को टिक कर लेते हैं। ये सिक्स हंड्रेड है, ये सिक्स हंड्रेड है, ये सिक्स हंड्रेड है। देखिए हंड्रेड की लाइन जो है ये हमें इस डिफ्रेंशिएट नहीं कर रही थी नंबर्स में, तो हम क्या करेंगे, टेंस को चेक करते हैं, ये एट है, ये सिक्स है, ये नाइन है। अब ये ये सबसे ज़्यादा वंस हैं, ये उससे कम है, ये उससे कम है, तो हमारा आंसर ये वाला बनता है। यानी हंड्रेड में जाके इसने हमें नहीं बताया तो टेंस को हमने टच किया, टेंस को कंपेयर करने से हमें टेन के प्लेसेस नंबर को कंपेयर करने से हमें हमारा आंसर मिल गया। अब ये देखिए ज़रा, इसमें देखते हैं ये भी नाइन हंड्रेड है, ये भी नाइन हंड्रेड है और ये एट हंड्रेड है। तो इसका क्या मतलब हुआ, हमें स्मॉलर सबसे चाहिए, हमें हमारा आंसर मिल गया। बच्चों को कुछ इस तरह की टेक्निक सिखाएं जो कि क्विकली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। सोचने समझने की बात जो है वो।